हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका struggle study academy में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में class 10 मैथमेटिक्स का अध्याय 12 हम लोग करेंगे, इसका नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, और इसमें प्रश्नावली 12.2 का प्रश्न संख्या 1 से 7 तक देखेंगे, राइट। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न से। तो यहाँ पे पहला प्रश्न दिया हुआ है दोस्तों, 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 60 डिग्री दिया हुआ है। जैसे फॉर द एग्जांपल यहाँ पे ये हमारा एक वृत्त है, है ना, और इसकी त्रिज्या कितना दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर, ये भी त्रिज्या है तो 6 सेंटीमीटर, और जिसका कोण क्या दिया हुआ है 60 डिग्री, यानी केंद्र पर का कोण कितना है 60 डिग्री है। तो त्रिज्या खंड का आपको क्षेत्रफल बताना है। आइए सबसे पहले लिख लेते हैं कि वृत्त की चूँकि चूँकि दिया है, वृत्त की त्रिज्या क्या है 6 सेंटीमीटर तथा कोण बराबर, कोण को किससे रिप्रेजेंट करेंगे दोस्तों थीटा से, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे चूँकि दिया है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर, त्रिज्या आर बराबर 6 सेंटीमीटर है, है ना। और फिर क्या दिया हुआ है कोण, यानी कि केंद्र पर का कोण कितना है 60 डिग्री है, तथा कोण जिसे हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे थीटा से, थीटा बराबर कितना है 60 डिग्री, है ना। तो इसलिए यहाँ पे कि, किस चीज़ का पूछा है दोस्तों त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर लिखेंगे इसलिए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा दोस्तों, फॉर्मूला आप जानते ही होंगे, थीटा बटा में 360 और पाई आर स्क्वायर। अगर आप कॉन्सेप्ट का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसे ज़रूर देख लीजिएगा, है ना, पूरा क्लियर हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे देखा जाए तो थीटा का मान क्या होता है तो 60 डिग्री है, यहाँ पे लिखेंगे थीटा का मान 60 डिग्री बटा में 360 और इंटू पाई का मान क्या होता है दोस्तों बाईस बटा सात। अगर इसमें दिया रहता तो आप पाई का मान 3.14 रखे रहते हैं, अगर नहीं दिया है पाई का कुछ भी मान तो आप अपने से बाईस बटा सात रखेंगे, राइट। ये क्वेश्चन ही कहता है। आर, आर क्या है हमारा दोस्तों 6, तो यहाँ पे आर का स्क्वायर यानी 6 का स्क्वायर, तो छः गुणे छः लिख सकते हैं हम लोग, है ना। यहाँ पे देखिए 0 से ये 0 कट हो गया, 6 से छः जाएगा छत्तीस, है ना, 6 टाइम चला जाएगा, फिर 6 से ये वाला ख़त्म कहानी।
अब देखा जाए तो बाईस का छः में गुणा कर देंगे, बाईस छः का एक सौ बत्तीस और बटा में सात सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आप यहाँ पे भी आंसर छोड़ सकते हैं, है ना, और मर्जी करे तो आप कटा भी सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन का आंसर था दोस्तों, ठीक। तो यही वाला परफेक्ट आंसर होगा दोस्तों, आ गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अगर दूसरे का हम लोग बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे बोल रहा है कि एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। जैसे मान लीजिए कि आपके पास ये आपका एक वृत्त है और चतुर्थांश मतलब इसके चतुर्थ भाग का क्षेत्रफल आपको बताना है। ये मान लीजिए आपका ये वृत्त हो गया और इसके, इसको अगर चार भागों में हम लोग बांट दें, है ना, जैसे ये इसके केंद्र के परितः हम लोग इसको चार भागों में बांट दें, ये हमारा, तो प्रत्येक भाग जो होता है ना चतुर्थांश कहलाता है। और यहाँ पर का जो कोण बना होता है ये क्या कहलाता है, नब्बे डिग्री होगा समकोण, है ना। अब ध्यान दीजिएगा तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि क्या दे चुका है, बाईस सेंटीमीटर दे दिया है। तो आइए सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दिया हुआ है वृत्त की परिधि बराबर कितना है, बाईस सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। यहाँ से पहले त्रिज्या हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। वृत्त की परिधि बराबर कितना दे चुका है, बाईस सेंटीमीटर, है ना। और हम लोग क्या जानते हैं, ये तो टू पाई आर होता है, टू पाई आर, और ये टू पाई आर किसके बराबर होगा, बाईस के बराबर। दो से इसे कट कर दीजिए, कितना बार में जाएगा, ग्यारह टाइम्स। अब ये पाई गुणा में है और इधर जाएगा तो भाग में, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह बटा में पाई, ये सेंटीमीटर, राइट। इसको इसी तरह रहने देते हैं। अब हमें क्या ज्ञात करना है, तो बोला है चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चतुर्थांश का क्षेत्रफल आप जानते हैं ना दोस्तों, इसलिए चतुर्थांश का क्षेत्रफल ये किसके बराबर होगा, एक बटा चार, यानी चौथे हिस्से में से एक हिस्सा, है ना। हम लोग चतुर्थ, चतुर्थांश का बात करें तो इस वृत्त को दो ऊर्ध्वाधर लाइन और एक क्षैतिज लाइन, है ना, यानी कि एक ऊर्ध्वाधर और एक क्षैतिज लाइन के द्वारा अगर हम लोग प्रतिच्छेद करा दें वृत्त के केंद्र के परितः, तो ये जो वृत्त होता है चार भागों में बढ़ जाता है और प्रत्येक भाग चतुर्थांश कहलाता है। तो देखा जाए तो अगर मैं इस भाग का ही क्षेत्रफल निकालूं तो ये चा, चार हिस्से में से एक हिस्सा है ना, तो हम लोग क्या लिखेंगे, चार में से एक हिस्से का क्षेत्रफल। आइए क्षेत्रफल किसका है, तो वृत्त का, है ना। तो चार में से एक हिस्से का, और किसका हिस्सा है, वृत्त के क्षेत्रफल का, है ना। तो ये वृत्त का क्षेत्रफल यानी एक बटा चार पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। चलिए अब रख देते हैं मान को।
एक बटा चार पाई का मान क्या रखेंगे, पाई ही रहने देते हैं, पाई ही रहने देते हैं क्योंकि आर का मान क्या है, पाई, ग्यारह बटा में पाई है, है ना। आर स्क्वायर यानी ग्यारह बटा पाई रख देंगे आर के जगह पर, तो ग्यारह बटा पाई और गुणे एक बार और फैला दीजिए ग्यारह बटा पाई, ये पाई से पाई डिलीट हो जाएगा दोस्तों, है ना। और देखा जाए तो एक बटा चार गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, और ये पाई का मान क्या है, बाईस बटा सात, तो सात रहेगा तो सात ऊपर चला जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। ये देखिए आप ग्यारह दूना बाईस क्या हो जाएगा, अब मेरा क्या बच रहा है, ग्यारह में सात का गुणा करेंगे तो सतहत्तर, और बटा में ये चार दूना आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपके चतुर्थांश का क्षेत्रफल हो जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देख लेते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर तीसरा है दोस्तों, बोल रहा है एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर, ये हमारा मान लेते हैं घड़ी है दोस्तों, ठीक। और इसके सुई की लंबाई कितना दे चुका है, तो ये हम मान लेते हैं कि इसका सुई है, है ना। और इसकी सुई की लंबाई कितना दे चुका है, तो ये चौदह सेंटीमीटर है, राइट। कितना है दोस्तों, चौदह सेंटीमीटर है, है ना। बोल रहा है यहाँ पर कि इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मान लीजिए कि ये सुई जो है ये बारह पे था और एक पे जाएगा तो पाँच मिनट हो जाएगा, है ना, मिनट की सुई है। तो ये मान लेता हूँ कि यहाँ पे पहुँच गया होगा, राइट, ये यहाँ पे पहुँच गया होगा। तो पाँच मिनट में जितना क्षेत्रफल ये जा चुका है इसका आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है, राइट। ये बोल रहा है यहाँ पर इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये चौदह सेंटीमीटर है तो ये भी कितना होगा, चौदह ही सेंटीमीटर होगा, क्योंकि ये क्या काम कर रहा है, एक वृत्त की त्रिज्या के ही जैसा काम कर रहा है, है ना। लेकिन अगर ये पाँच मिनट में क्षेत्रफल इतना कवर कर रहा है दोस्तों, तो बात ये उठता है कि केंद्र पे कोण कितना अंतरित किया। तो सबसे पहले हम लोग ये निकालते हैं कि एक मिनट में कितना डिग्री का कोण अंतरित कर रहा है, उसके बाद फिर एक डिग्री का पता चल जाएगा तो पाँच का गुणा कर देंगे, है ना। तो पाँच मिनट में ये जो केंद्र पे कोण बनाएगा वो निकल जाएगा। अब उसके बाद फिर से ध्यान से सुनिएगा, पाँच मिनट में कोण निकालने के लिए सबसे पहले तो ये ध्यान देना होगा, अगर ये मिनट की सुई यहाँ से शुरू की घूमना तो इस पूरे घड़ी को घूमने में यानी यहाँ तक फिर से पहुँचने में घूमकर साठ मिनट लेगा। और साठ मिनट में आप जानते हो आप कि अगर कोई भी वस्तु अपने एक चक्कर अगर वृत्ताकार पथ पर अगर पूरा कर देता है तो तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाता है, है ना। तो यहाँ पे लिखना स्टार्ट करते हैं, question number तीसरा का आंसर है, है ना, मिनट की सुई द्वारा 60 मिनट में बनाया गया कोण। मिनट की सुई द्वारा 60 मिनट में बनाया गया कोण, कोण बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, 360 डिग्री, राइट। यानी कि मिनट की सुई द्वारा 60 मिनट में कितना डिग्री कोण बनेगा, 360 का। तो मैं पूछूं कि एक मिनट में कितना होगा, तो ये 60 गुणा में इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए एक मिनट में बनाया गया कोण, बनाया गया कोण कितना हो जाएगा दोस्तों, 360 और बटा में 60, जीरो से जीरो गया और 6 से इसको कट करेंगे तो 6 डिग्री, है ना, यानी 6 डिग्री कोण बनाएगा। कितने में, तो एक मिनट में। कौन बनाएगा, मिनट की सुई, राइट। तो इसलिए पाँच मिनट में, पाँच मिनट में बनाया गया कोण, पाँच मिनट में कितना कोण बनेगा दोस्तों, तो इसको थीटा से अब रिप्रेजेंट कर लेते हैं हम लोग, है ना। पाँच मिनट में तो एक मिनट में छः डिग्री, तो पाँच में पाँच गुणे छः यानी तीस डिग्री, राइट। तो अब हमें ये पता चल गया कि ये जो पाँच मिनट में ये मिनट की सुई है, यहाँ से यहाँ तक जाने में ये केंद्र पे तीस डिग्री का कोण अंतरित कर लेगा, ठीक है। तो अब इसके द्वारा क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल, क्षेत्र का क्षेत्रफल, है ना, रचित क्षेत्र का क्षेत्र का क्षेत्रफल। अब ये क्षेत्रफल किसके बराबर होगा दोस्तों, तो ये तो हमारा एक त्रिज्याखंड है ना, तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्या होता है, थीटा बटा में तीन सौ साठ और into pi r square, right. Theta का मान क्या है दोस्तों, तो यहाँ पे पाँच मिनट में कितना कोण बना रहा है, तीस डिग्री का, तो यहाँ पे तीस डिग्री रखेंगे, है ना, तीस बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई का मान क्या रखना है, बाईस बटा सात और गुणे आर, आर का मान क्या है दोस्तों, तो यहाँ पे आर का मान सुई की लंबाई कितना दे चुका है, चौदह, तो यहाँ पे आप लिख भी सकते हो आर बराबर चौदह सेंटीमीटर है ना, लिख दीजिएगा सुई की लंबाई अर्थात आर बराबर चौदह सेंटीमीटर। यहाँ पे लिख सकते हैं आप चौदह गुणे चौदह। क्यों चौदह गुणे चौदह लिखा जा रहा है दोस्तों? क्योंकि आर स्क्वायर है, इसलिए चौदह का स्क्वायर बराबर क्या होगा, चौदह गुणे चौदह, सात दूना चौदह, ये जीरो से जीरो गया, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, है ना। फिर यहाँ से देखिए दो छक्का बारह, फिर दो तिया छः और ये दो सते चौदह। अब अगर देख लिया जाए दोस्तों तो बाईस सते एक सौ चौवन हो जाएगा ना, और बटा में क्या बचेगा तीन, ये सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी पाँच मिनट में मिनट की सुई द्वारा जो रचित क्षेत्रफल होगा वो कितना होगा, एक सौ चौवन बटा में तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। यही आपका आंसर होगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है दोस्तों, बोल रहा है कि दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर एक समकोण अंतरित करती है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक वृत्त है, है ना, जिसकी त्रिज्या कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है, ये आपको दिखाई दे रहा है एक वृत्त, और इसकी त्रिज्या कितना दे चुका है, दस सेंटीमीटर। और बोल रहा है केंद्र पर एक समकोण अंतरित करती है, है ना। ये मान लेता हूँ दोस्तों ये वृत्त का केंद्र है, है ना। तो ये जो त्रिज्या जो है ये केंद्र पे कितना डिग्री का कोण बना रहे हैं एक दूसरे से, तो ये बना रहे समकोण, ये इस तरह। इन दोनों के बीच का जो कोण है वो कितना है हमारा, तो ये वाला जो कोण है वो नब्बे डिग्री है, राइट। चलिए, और ये त्रिज्या कितना है, तो दस दस सेंटीमीटर है, ये भी दस सेंटीमीटर है और ये भी दस सेंटीमीटर है, राइट। तो बोल रहे हैं यहाँ पे कि निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पहला, संगत लघु वृत्तखंड। अब लघु मतलब छोटा होता है, वृत्तखंड मतलब वृत्त का खंड, है ना। ये जैसे पूरा वृत्त हो गया, तो अगर इसे हम लोग एक जीवा के द्वारा इसका दो टुकड़ों में इसको बांट दें, ये आप देख रहे हैं, तो ये नीचे वाला जो भाग है ना, इसे लघु वृत्तखंड कहते हैं, है ना। तो लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल पहले ज्ञात करेंगे। फिर दूसरे वाले में क्या कह रहा है, संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। अब दीर्घ त्रिज्या खंड का, तो दीर्घ त्रिज्या खंड किसे कहेंगे हम लोग, तो जैसे कि अगर ये वाला अगर हम लोग उठा लेते हैं, है ना, ये वृत्त, ये वाला लघु त्रिज्या खंड कहलाएगा, ये वाला भाग, ठीक। और दीर्घ त्रिज्या खंड कौन सा कहलाएगा, तो ये वाला दिखाई दे रहा है दोस्तों। ये सभी के सभी क्या है, दीर्घ त्रिज्या खंड है, है ना।
तो इन दोनों का हम लोग वैल्यू निकालेंगे। आइए यहाँ पे देखा जाए। अब ये समकोण अंतरित कर रहा है तो ये 90 डिग्री का कोण बना रहा है, अर्थात ये एक समकोण त्रिभुज हो गया है ना। और आगे देख लेते हैं, इसमें बोल रहा है कि पाई का जो मान है ना तीन दशमलव एक चार रखना है, राइट। चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग अपना। तो यहाँ पे लिख लेंगे कि चूंकि दिया हुआ है वृत्त की त्रिज्या कितना है दस सेंटीमीटर और केंद्र पर एक समकोण अंतरित कर रहा है, तो यानी थीटा का मान क्या है नब्बे सेंट नब्बे डिग्री है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग, चूंकि दिया हुआ है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर क्या होगा दोस्तों दस सेंटीमीटर, राइट, तथा केंद्र पर केंद्र पर बना कोण बना कोण थीटा इससे रिप्रेजेंट करते हैं, समकोण है अर्थात नब्बे डिग्री है, ठीक है। तो अब आपसे पूछा जाए यहाँ पर पहला नंबर कि संगत लघु वृत्तखंड, तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा दोस्तों, ये वाले भाग का। तो इस पूरे त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से, त्रिज्या खंड देखिएगा ध्यान से, ये इस पे मैं पेन चला रहा हूँ, ये पूरा का पूरा ये त्रिज्या खंड कहलाता है, है ना। अब इस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल में से अगर मैं इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दूँ तो यही वाला भाग बचेगा ना। तो समझ में आ गया होगा अब आपको। तो क्या हम लोग लिखेंगे, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल और माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, राइट। तो यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग पहला भाग में, इसलिए लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड और माइनस, अब ये त्रिभुज कैसा है दोस्तों, तो समकोण त्रिभुज है ना, तो लिख देंगे समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज और का क्षेत्रफल बाहर लिख देते हैं, है ना, राइट। यानी त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो थीटा बटा में तीन सौ साठ और इंटू पाई आर स्क्वायर होता है, है ना, माइनस समकोण त्रिभुज का एक बटा दो, एक बटा दो गुणे आधार और गुणे ऊंचाई।
ये होगा ना दोस्तों। यहाँ पे मैं इन सभी का पर्टिकुलर अब कोई भी यहाँ पे हमने ओ ए बी कुछ भी नहीं दिया है, ठीक है। इतना करने पे बहुत काफ़ी दिक्कत होता है स्टूडेंटों को, इसलिए मैंने डायरेक्ट लिखा त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। और ये त्रिभुज कैसा रहेगा, समकोण त्रिभुज, तो लिख देंगे माइनस समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, राइट। अब इन दोनों में से किसी को भी आप आधार कह दीजिए, किसी को भी ऊंचाई कह दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो यहाँ पे देखा जाए तो थीटा का मान क्या रखेंगे दोस्तों, तो नब्बे डिग्री। क्यों? क्योंकि थीटा का मान कितना है, नब्बे डिग्री है, समकोण बना रहा है। नब्बे बटा में तीन सौ साठ, पाई का मान क्या रखना है दोस्तों, तीन दशमलव एक चार गुणे आर स्क्वायर, आर का मान कितना है दस, तो दस का स्क्वायर क्या हो जाएगा सौ, माइनस एक बटा दो गुणे आधार का मान क्या है दोस्तों, तो ये भी दस होगा, ऊंचा ऊंचाई का मान क्या है दस, तो ये भी दस हो जाएगा, दस गुणे दस, राइट। चलिए अब आ जाते हैं हम लोग, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट, नौ चौके छत्तीस, चार बार में चला जाएगा, है ना। और फिर इसे अगर डिवाइड करना चाहते हैं आप तो चार से इसको भी कट कर दीजिए आप, कितने बार में कट जाएगा हमारा, पच्चीस टाइम चला जाएगा, है ना, ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे ये दो से भी कट कर दीजिए, दो पचे दस, तो कितना बच गया हमारा तीन दशमलव एक चार और गुणे पच्चीस बच गया है, फिर माइनस ये पाँच गुणे दस बच गया है, ठीक है। अब गुणा कर लेते हैं, पच्चीस चौके सौ के जीरो हाथ में दस, पच्चीस एकम पच्चीस, दस पैंतीस के पाँच हाथ में तीन, और पच्चीस या पचहत्तर और तीन कितना हो जाएगा दोस्तों, अठहत्तर। पॉइंट लगा दीजिए दो अंक पे, तो ये अठहत्तर पॉइंट पाँच जीरो आया है, फिर ये माइनस पचास, और इसे जब घटा देते हैं तो कितना बचता है दोस्तों, तो अठहत्तर में से पचास घटाइएगा तो कितना बच जाएगा, अड़तीस बच जाएगा, है ना, नहीं सॉरी अट्ठाईस बच जाएगा, अट्ठाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये किसका आ गया दोस्तों, तो लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल। अब आ जाइए यहाँ पर क्या निकालना है दूसरा नंबर में, बोल रहा है संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, है ना। तो दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल दूसरा नंबर में, दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तीन सौ साठ माइनस थीटा और बटा में तीन सौ साठ into pi r square, right.
अब फिर से बता दें आपको कि दीर्घ त्रिज्या खंड किसे कहेंगे, तो ये वाला पार्टिकल को, है ना, किसको कहेंगे, ये वाले को। तो आइए यहाँ पर फिगर बना लीजिएगा दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए 360 माइनस थीटा, 360 और थीटा का मान क्या है 90 बटा में 360 और पाई का मान क्या रखेंगे 3.14, है ना। और गुणे आर स्क्वायर है, आर का मान क्या है 10, तो 10 का स्क्वायर 100 जाएगा, तो हमने 100 रख दिया डायरेक्ट, राइट। 360 में से 90 घटा दीजिए तो 36 में से 9 घटाते हैं तो कितना बचता है 27, यानी 270 बटा में 360 और गुणे 3.14 और गुणे 100, राइट। देखिए जीरो से जीरो गया और नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, ठीक है। अब क्या बच गया हमारा दोस्तों, तो देखा जाए तो तीन बच गया है और सौ का इसमें गुणा कर देंगे तो तीन सौ चौदह हो जाएगा, यानी थ्री मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई तीन सौ चौदह और बटा में कितना हो जाएगा चार। अब इसे गुणा कर लेते हैं हम लोग, तो तीन चौके बारह और फिर तीन एकम तीन और एक चार, फिर तीन तीन नौ, नौ सौ बयालीस बटा में चार, डिवाइड कर लीजिए, चार दूना आठ और फिर एक चार, चार तीन बारह, है ना, फिर दो दो आ जाएगा, है ना, फिर चार पच्चे बीस, पॉइंट देके चार पच्चे बीस, तो ये आ जाएगा दो सौ पैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये आपका आंसर था दोस्तों, दोनों कंप्लीट हुआ, यानी कि चौथे का पहला और दूसरा दोनों क्लियर हुआ। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिया हुआ दोस्तों, बोला है त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करता है। यहाँ पे त्रिज्या आपको एक वृत्त दिया हुआ है और इसकी त्रिज्या कितना दिया हुआ है दोस्तों, तो इक्कीस सेंटीमीटर, राइट। तो ये भी त्रिज्या होगा, है ना, ये भी कितना है इक्कीस सेंटीमीटर, राइट। इसका नाम दे देता हूँ ओ, इसका नाम ए और ये बी दे दिया। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है चाप केंद्र पर साठ डिग्री कोण अंतरित करता है। ये जो चाप है ना, ये वाला चाप, ठीक, जिस पे मैं पेन घुमा रहा हूँ, इसके द्वारा केंद्र पर कितने डिग्री का कोण अंतरित हो रहा है, साठ डिग्री का, ठीक है दोस्तों। बोला है चाप का लंबाई, यानी ये वाला चाप का लंबाई है और इसका आपको लंबाई बताना है, राइट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दिया हुआ है, पहले पहला पार्ट करते हैं हम लोग, पांचवा का पहला, है ना, तो लिखेंगे चूंकि दिया है, वृत्त का, वृत्त की त्रिज्या लिखते हैं, है ना। और ये त्रिज्या क्या क्या है दोस्तों, तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो ओ ए बराबर ओ बी बराबर इक्कीस सेंटीमीटर, ओ ए बराबर ओ बी बराबर, जिसे हम लोग आर से डिनोट कर देते हैं फिलहाल में, और ये कितना दिया है इक्कीस सेंटीमीटर, है ना, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। आगे क्या दिया हुआ है दोस्तों, चाप के द्वारा केंद्र पे जो बना हुआ कोण कितना है साठ डिग्री, तो यहाँ पे तथा कोण को रिप्रेजेंट कर देंगे हम लोग थीटा से, और थीटा बराबर कितना दे दिया है साठ डिग्री। थीटा बराबर कितना है दोस्तों साठ डिग्री है। तो पहला बोल रहा है चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए, है ना। पहला नंबर लिख लेते हैं हम लोग, चाप की लंबाई। चाप की लंबाई बराबर क्या होता है दोस्तों, तो चाप की लंबाई बराबर होता है थीटा बटा में तीन सौ साठ। फॉर्मूला याद कर लीजिएगा दोस्तों, बिना फॉर्मूला के नहीं चलेगा, है ना। थीटा बटा में तीन सौ साठ इंटू टू पाई आर. देखिए ये फॉर्मूला कैसे आ रहा है, मैं ये बता रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ये चाप का लंबाई है, है ना, और ये लंबाई किसका है, तो इस वृत्त का ही परिधि का है ना, ये भी टुकड़ा। तो वृत्त का परिधि क्या होता है टू पाई आर, और ये कितना है तो बस इतना है, है ना। यानी कि साठ डिग्री कोण के सामने का जो जितना लंबाई है उतना ही लेना है। तो ये साठ डिग्री किस में से है, पूरे तीन सौ साठ डिग्री में से, तीन सौ साठ डिग्री में से साठ डिग्री का निकालना है। और कितना चाप लेना है लंबाई, तो इतना ही लेना है, है ना। तो हमने बोल दिया कि इस पूरे वृत्त के परिधि में से साठ डिग्री के द्वारा जितना हमारा चाप है उसी का हम लोग लंबाई निकालेंगे, यानी कि जितना कोण अंतरित करे। तो देखा जाए तो तीन सौ साठ में से कितना कोण अंतरित करे, थीटा, और किसका भाग हम लोग लंबाई का निकालेंगे, तो वृत्त के परिधि का, है ना। तो यहाँ पे टू पाई आर कर दिया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर इसे और भी अच्छी तरह से समझना चाहते हैं तो मेरा कॉन्सेप्ट का वीडियो देख लीजिएगा तो क्लियर हो जाएगा, है ना। चलिए आगे देखते हैं। थीटा का मान कितना है दोस्तों, साठ, तो यहाँ पर रख देंगे साठ बटा में तीन सौ साठ और गुणे टू पाई का मान क्या रखना है दोस्तों, तो यहाँ पर पाई का मान आपको कुछ भी नहीं रखना है, पाई का मान बाईस बटा सात ही रखना है, है ना। तो यहाँ पे आप बाईस बटा सात ही रखेंगे, राइट। और इंटू आर, आर का मान कितना है इक्कीस, तो यहाँ पे इक्कीस लिख लेंगे, सात या इक्कीस, तीन बार में चला जाएगा, ये छः छः आके छत्तीस, तीन दूना छः और ये दो से दो चला जाएगा, है ना। तो ये कुल मिलाकर कितना आ जाएगा हमारा, तो ये आ जाएगा देखिए बाईस सेंटीमीटर, राइट। कितना आएगा, बाईस सेंटीमीटर चाप की लंबाई। अब आ जाते हैं question नंबर सेकंड पर, यानी दूसरे नंबर पर। दूसरे नंबर में क्या पूछ रहे हैं दोस्तों, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, यानी कि इस चाप के द्वारा त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बताना है ना, ये पूरे भाग का। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है दोस्तों, थीटा बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई आर स्क्वायर रख दीजिए। अब थीटा का मान कितना है दोस्तों, साठ डिग्री है ना, तो यहाँ पर रखेंगे साठ बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई का मान बाईस बटा सात गुणे आर स्क्वायर है, तो आर का मान क्या है दोस्तों, इक्कीस, तो इसको दो बार लिख दीजिए फैलाकर, इक्कीस गुणे इक्कीस है ना, सात या इक्कीस तीन बार में चला जाएगा है ना, छः जाके छत्तीस, ये तीन दूना छः और ये दो से ग्यारह टाइम्स चला जाएगा है ना। क्या बच गया अब हमारा, ग्यारह बच गया गुणे इक्कीस बच गया। अब अगर कर ले हम लोग ग्यारह में एक का गुणा तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा और एक तेईस, यानी दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर, राइट। अब आ जाते हैं question नंबर तीसरा पर। तो इसमें तीसरा क्या कह रहा है दोस्तों, तो इसमें तीसरा जो है आपसे कह रहा है, तीसरा कह रहा है इसमें दोस्तों कि संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा ना कॉन्सेप्ट की बात हो जाता है, वृत्तखंड किसे कहते हैं, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये वाले को हम लोग क्या कहेंगे, वृत्तखंड, राइट, ये वाले पार्ट को। अब इसका क्षेत्रफल निकालना है तो क्या करेंगे, इस पूरे त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे, है ना। अब ये त्रिभुज कैसा है, तो अब इस त्रिभुज को अब हम लोग सिद्ध करते हैं, पहले ये जांच करते हैं कि क्या है भाई। यहाँ पे देखा जाए तो ये त्रिज्या है ओ ए बराबर ओ बी, है ना, और केवल खाली एक कोण दिया हुआ है साठ डिग्री। कितने लोग तो बोल देते हैं कि भाई ये एक समबाहु त्रिभुज है, लेकिन कैसे आप बता पाएंगे कि समबाहु त्रिभुज है? अगर दो कोण भी दिया रहता है, अगर ये कोण भी साठ डिग्री होता है और ये भी साठ डिग्री, तो मैं कह देता कि नहीं ये ऑब्वियसली साठ डिग्री होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग साठ डिग्री होता है। लेकिन केवल एक कोण दिया हुआ है तो फिर कैसे हम लोग कहेंगे, तो इसे सिद्ध करना पड़ेगा कि ये एक समबाहु त्रिभुज है, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि ओ ए बराबर ओ बी है, त्रिभुज ओ ए बी में हम लोग बात कर रहे हैं, किसमें, ओ ए बी में, ये पार्ट नंबर तीसरा में ही है, है ना। अब त्रिभुज ओ ए बी में देखा जाए दोस्तों तो ओ ए बराबर क्या है, ओ बी। क्यों? क्योंकि त्रिज्या है। यहाँ पे लिख देंगे ओ ए बराबर ओ बी है। क्यों है भाई? तो त्रिज्याएं हैं। यहाँ पे लिख सकते हैं आप रीजन, त्रिज्याएं हैं, है ना। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब ओ ए बराबर ओ बी है तो इसके आमने सामने की कोण जो होगा आपस में बराबर होगा, है ना। ओ ए बराबर कितना हो जाएगा, कोण बी, सॉरी समान भुजा के क्या हो जाते हैं, सम्मुख कोण आपस में बराबर होता है ना। इस भुजा के सामने का कोण कौन सा है, कोण बी, और इस भुजा के सामने का कोण कोण ए है, है ना। तो इसके सामने आप लिख सकते हैं कोण बी बराबर कोण ए, राइट। यानी कि अब हमें क्या पता चला, कोण ए और कोण बी दोनों के दोनों बराबर है, है ना। पुनः अगर हम लोग बात करें तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है दोस्तों, तो 180 डिग्री। कोण ए प्लस कोण ओ प्लस कोण बी बराबर कितना, 180 डिग्री। लेकिन कोण ए प्लस कोण ओ प्लस कोण बी बराबर 180 डिग्री, है ना। त्रिभुज के योग नियम से कोण ए को कोण ए ही रहने दे रहा हूँ। कोण ओ किसके बराबर है दोस्तों, 60 डिग्री के बराबर है ना। यहाँ पर लिखेंगे 60 डिग्री प्लस कोण बी किसके बराबर है, तो कोण बी कोण ए के ही बराबर है, तो यहाँ पे भी कोण ए रख देते हैं, बराबर 180 डिग्री। देखा जाए तो एगो कोण ए और एगो ये है, तो एक एक दो, दो कोण ए बराबर क्या हो जाएगा, 60 प्लस में इधर आए तो माइनस में, 180 माइनस 60 कितना घटेगा तो बचेगा दोस्तों 120 डिग्री। दो से इसको कट कर दीजिए, कितने बार में कटेगा, 60 डिग्री बार में, यानी कोण ए बराबर कितना आ गया 60। और कोण ए किसके बराबर है, कोण बी के भी बराबर है ना, तो कोण बी बराबर भी 60 डिग्री। यानी हमने सिद्ध कर दिया कि कोण ए भी 60 है और कोण बी भी 60 है, है ना, और कोण ओ 60 तो है ही, ये तो दिया हुआ है। तो इस प्रकार ये त्रिभुज ओ ए बी एक समबाहु त्रिभुज हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर लिख सकते हैं, इसलिए त्रिभुज ओ ए बी एक समबाहु त्रिभुज होगा, समबाहु त्रिभुज है। मानता हूँ थोड़ा सा समय लगेगा दोस्तों, लेकिन एक्चुअल में क्वेश्चन कैसे बनना चाहिए ये इसका तरीका है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग वृत्तखंड का क्षेत्रफल का, है ना। तो ये वृत्तखंड का वृत्तखंड है ये, है ना। तो ये कैसे निकालेंगे हम लोग, तो ये पूरे त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे, है ना। तो यहाँ पर लिखा जाएगा तीसरा नंबर, अब पार्ट नंबर तीसरा हम लोग कर रहे हैं, राइट। इसलिए वृत्तखंड का वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, है ना, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। और ये किसके बराबर हो जाएगा दोस्तों, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा में 360। इसका तो हमने ऐसे मान निकाल लिया है दोस्तों, ठीक है, तो इसका मान ही हमने निकाल लिया है। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल कितना निकाला है, तो अगर आपको दिखा दूँ तो ये देखिए त्रिज्याखंड का ही क्षेत्रफल निकाला गया है ना, 231 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर रख देते हैं हम लोग डायरेक्टली, है ना, यहाँ पर रख देंगे हम लोग 231 माइनस समबाहु त्रिभुज का क्या होगा, रूट तीन बटा में चार गुणे भुजा स्क्वायर, राइट, ये फॉर्मूला होता है भुजा स्क्वायर। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, 231 माइनस रूट तीन और बटा में चार गुणे भुजा का मान क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए भुजा का मान क्या है, 21 है, है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे आप 21 का स्क्वायर। यहाँ पे आगे देखा जाए तो 231 माइनस रूट तीन बटा में चार और 21 का स्क्वायर क्या होगा, 441। अब इसे थोड़ा सा और सजा के लिख दीजिए दोस्तों, 231 माइनस 441 पहले लिख लीजिए और रूट तीन, है ना, और बटा में चार और ये सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो question नंबर फाइव भी क्लियर हो गया होगा। अब आ जाइए सिक्स पर। तो दोस्तों देखिए, हम चित्र आप ज़रूर बनाते जाइएगा, है ना, जितना भी फिगर मैं ड्रा कर रहा हूँ इन सभी को अच्छी तरह से आप बना लीजिएगा अपने कॉपी पर, राइट। आगे देखते हैं question नंबर सिक्स। बोल रहा है यहाँ पर कि पंद्रह सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करती है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक पंद्रह सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है हमारा, है ना, ये मान लेते हैं हम हमारा ये वृत्त है और इसकी त्रिज्या कितना दे चुका है, तो पंद्रह सेंटीमीटर मान लेता हूँ, ये केंद्र है उसका ओ, है ना। अब यहाँ पे ध्यान दे दिया जाए तो ये हमारा क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, कितना है हमारा पंद्रह सेंटीमीटर, और ये भी एक त्रिज्या हो जाएगा, है ना, ये भी कितना है पंद्रह सेंटीमीटर। बोल रहा है कि वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करती है। ये मान लेते हैं वृत्त की ये जीवा है और ये जीवा इस केंद्र पर कितना डिग्री का कोण अंतरित कर रहा है, साठ डिग्री का। फिर पिछला ही वाला question है दोस्तों, अगर पिछला वाला नहीं समझ में आया होगा तो ये वाला समझ के आपका क्लियर हो जाएगा, राइट। ये वाला ए मान लेता हूँ, ये बी, राइट, और ये पी मान लेता हूँ।
ठीक है, कुछ भी मान लीजिए, मानिए चाहे मत मानिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या दिया हुआ है, क्या ज्ञात करने के लिए कह रहा है, संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी आपको लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बताना है, यानी नीचे वाले का, और फिर दीर्घ वृत्तखंड का, यानी अगर मैं बात करूँ यहाँ पे दूसरा वाला फिगर पिछला वाला में, तो दीर्घ वृत्तखंड क्या होता है, तो ये पूरा पार्ट, ये हमारा लघु वृत्तखंड हो गया, तो इसको छोड़ के जितना भी ये सब बच रहा है ये सब क्या कहलाएगा, दीर्घ वृत्तखंड। ठीक है दोस्तों, कंफ्यूजिंग मत होइएगा। दीर्घ त्रिज्या खंड दूसरा चीज़ होता है, दीर्घ वृत्त खंड दूसरा होता है, है ना। दीर्घ वृत्तखंड मतलब बड़ा वृत्त का बड़ा खंड, राइट, और लघु वृत्तखंड मतलब वृत्त का छोटा वाला खंड। ये समझ में आ रहा है। तो आइए सबसे पहले लिखना स्टार्ट कर देते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग, वृत्त की त्रिज्या कितना दिया हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर, और जीवा द्वारा कोण कितना अंतरित हो रहा है, साठ डिग्री, है ना। तो यहाँ पे लिखना स्टार्ट करेंगे अब हम लोग। question number six, चूँकि दिया है वृत्त की त्रिज्या बराबर कितना है दोस्तों, आर बराबर पंद्रह सेंटीमीटर है, है ना, तथा कोण थीटा बराबर, कोण थीटा बराबर कितना दे चुका है दोस्तों, साठ डिग्री। तो अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं लघु वृत्तखंड, यानी इस भाग का क्षेत्रफल पूछ रहा है ना आपसे, ये वाले भाग का, तो ये वाला भाग का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात होगा, इस पूरे त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाना होगा। अब बात उठता है कि ये त्रिभुज कौन सा है, तो बिल्कुल वही, ये दोनों त्रिज्याएं बराबर है, तो इसके सम्मुख कोण क्या हो जाएंगे आपस में बराबर। तो आइए पहले त्रिभुज ए ओ बी में बात कर लेते हैं ना। तो त्रिभुज ए ओ बी में इसको पहले डिसाइड कर देते हैं कौन सा त्रिभुज है, है ना। तो यहाँ पे देखा जाए तो क्या हो जाएगा, ओ ए बराबर ओ बी है, ओ ए बराबर ओ बी क्यों है, क्योंकि त्रिज्याएं हैं, राइट। क्या है दोस्तों, त्रिज्याएं है। अच्छा, जब त्रिज्या बराबर है तो इनके सामने की कोण क्या हो जाएगी, आपस में बराबर। यानी ये जब भुजाएं बराबर होती है, दो भुजाएं, तो उसके सम्मुख कोण क्या होते हैं, आपस में बराबर। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये इसके सामने का कोण कौन सा हो जाएगा, कोण बी, राइट, और इस भुजा के सामने का कोण क्या हो जाएगा, कोण ए। हम यहाँ पे लिख सकते हैं या कोण बी बराबर कोण ए हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा रीजन, समान भुजा के सम्मुख कोण है, है ना। वहाँ पे भी लिख लीजिएगा दोस्तों, समान भुजा के सम्मुख सम्मुख कोण है, राइट। इतना लिख लेंगे, यानी कोण बी और कोण ए बराबर हो गया। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तब त्रिभुज के तीनों कोण अर्थात कोण ओ प्लस कोण ए प्लस कोण बी बराबर कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। कोण ओ का मान कितना है दोस्तों, 60 डिग्री, तो यहाँ पर रख लीजिए 60 डिग्री प्लस कोण ए को एज इट इज रख दिया, प्लस कोण बी का मान क्या है हमारा, तो कोण बी कोण ए के ही बराबर है, कोण ए रख देते हैं यहाँ पर बराबर 180 डिग्री। ये 60 प्लस में उधर गया तो माइनस में, ये कोण ए और ये कोण ए कितना हो जाएगा, दो कोण ए बराबर 120 डिग्री। ये 180 में से ये प्लस 60 इधर आएगा तो माइनस में, घटेगा तो कितना बचेगा 120, दो से कट करेंगे तो 60 डिग्री, यानी कोण ए बराबर कितना आ गया 60 डिग्री, है ना। और ये किसके बराबर है, कोण ए कोण बी के बराबर, यानी कोण ए और कोण बी दोनों का मान कितना आ गया 60 डिग्री। और कोण ओ जो है दोस्तों ये कितना दिया हुआ है, 60 डिग्री है, तो हम लोग क्या कह सकते हैं, इसलिए त्रिभुज ओ ए बी एक समबाहु त्रिभुज होगा। इसलिए त्रिभुज ओ ए बी एक समबाहु त्रिभुज समबाहु त्रिभुज होगा, राइट। अब आ जाते हैं दोस्तों, बात करते हैं पहला लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, है ना। इसमें पहला पार्ट क्या है, लघु वृत्तखंड का खंड का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है दोस्तों, फॉर्मूला याद है ना, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल और माइनस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, है ना। त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, थीटा बटा में 360 गुणे pi r square, pi r square और माइनस समबाहु त्रिभुज का क्या हो जाएगा, एक बटा रूट तीन बटा दो, सॉरी रूट तीन बटा चार गुणे भुजा स्क्वायर, है ना।
मान रख देते हैं दोस्तों, है ना। ये देखिए थीटा का मान क्या है हमारा साठ डिग्री बटा में तीन सौ साठ और इंटू पाई का मान क्या रखना है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं किताब में अगर देख लूँ तो पाई का मान, पाई का मान दोस्तों रखना है तीन दशमलव एक चार, रूट तीन का मान एक दशमलव सात तीन रखना है, है ना। तो पाई का मान तीन दशमलव एक चार और आर स्क्वायर है तो आर का मान कितना दिया हुआ है, त्रिज्या का मान ये देखिए पंद्रह दिया हुआ है ना, यहाँ पर पंद्रह का स्क्वायर कर देंगे, राइट, पंद्रह का स्क्वायर, फिर माइनस रूट तीन का मान कितना है तो एक दशमलव सात तीन, राइट, और बटा में क्या है चार, और फिर भुजा स्क्वायर, भुजा कितना दे चुका है दोस्तों, इस समबाहु त्रिभुज का भुजा कितना दिया है पंद्रह ही तो है, यहाँ पर लिखेंगे गुणे पंद्रह का स्क्वायर, ठीक है। अब इसे थोड़ा सा आगे सोल्व करना है बस दोस्तों, कैलकुलेशन और कुछ भी है वो नहीं, है ना। जीरो से जीरो गया, ये छः जाके छत्तीस, छः बार में। अब देखा जाए अगर थोड़ा सा स्मार्ट अगर यहाँ पे दिमाग लगा दिया जाए तो देखिए यहाँ पे क्या बच रहा है, तीन दशमलव एक चार बटा में छः ले ले रहा हूँ, और यहाँ पे पंद्रह का स्क्वायर यहाँ पे भी है और यहाँ पर भी है, तो दोनों में से पंद्रह का स्क्वायर कॉमन कर लीजिए। ये पंद्रह का स्क्वायर हमने कॉमन कर लिया, क्या बचा तीन दशमलव एक चार बटा में छः और ये माइनस एक दशमलव सात तीन बटा में चार, राइट। आगे आ जाते हैं दोस्तों, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस हो जाता है, है ना, और ये छः और चार का एलसीएम क्या होगा, तो छः और चार का एलसीएम बारह होता है, है ना। छः दूना बारह और दो से इसमें करेंगे तो ये छः सौ अट्ठाईस होगा, यानी छः दशमलव दो आठ, फिर माइनस चार से इसे डिवाइड करें तो चार तिया बारह, और तीन से इसमें करेंगे तो तीन तिया नौ, तीन सत्ते इक्कीस के एक और तीन और दो पाँच, पॉइंट दो अंक पे लगा देंगे, है ना। चलिए अब घटा लेते हैं हम लोग इसको, ये हो जाएगा हमारा दो सौ पच्चीस और यहाँ पर गुणे घटाएंगे हम लोग। देखिए अठारह में से नौ घटेगा तो नौ, और ये एक में से घटेगा तो जीरो, फिर पॉइंट, ये तो इसको दे दिया है ना, सॉरी नहीं दिया है, तो ये बच गया हमारा छः में से पाँच घटेगा तो एक बच जाएगा और बटा में बारह, ठीक। अब आ जाइए गुणा कर लेते हैं हम लोग, है ना। तो देखा जाए यहाँ पर तो तीन से कट जाएगा ये वाला दोस्तों, ये तीन चौके बारह और ये तीन सते इक्कीस और तीन पचे पंद्रह, राइट। अब अगर हम लोग चार से अगर डिवाइड करें तो चलिए गुणा कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले पचहत्तर में एक सौ नौ का गुणा कर लेते हैं, है ना। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ यहाँ पर।
एक पेज पर, ये हमारा पेज है, राइट। एक दशमलव जीरो नौ में कितने का गुणा करना है पहले, पचहत्तर का। तो ये देखा जाए तो पाँच नवा पैंतालीस के पाँच हाथ में चार और पाँच में जीरो को करेंगे ये चार लिख देंगे, है ना। फिर पाँच एकम पाँच। चलिए सात से करते सात नवा तिरसठ के तीन हाथ में छः, सात में जीरो का जीरो और ये छः लिख देंगे यहाँ पर, सात एकम सात, पाँच चार तीन सात छः पाँच ग्यारह के एक और ये सात एक आठ और पॉइंट दो अंक पे, है ना। यानी इक्यासी कितना आ गया हमारा, इक्यासी पॉइंट सात पाँच। दो अंक पे हमने पॉइंट बैठा दिया और बटा में चार है। चलिए इसे डिवाइड करते दोस्तों, तो अगर मैं इसे चार से डिवाइड करके दिखाऊं तो देखिए चार दूना आठ कट, ये एक आ गया ना दोस्तों। अब ये सात को बुलाना है ना, पॉइंट को भूल जाइए अभी आप, है ना। तो सात को जब बुलाएंगे ना तो यहाँ पे जीरो देना पड़ेगा। अब इसके इधर अब सात को बुलाएंगे तो सात को बुलाएंगे तो पॉइंट आ रहा है ना, तो यहाँ पे पॉइंट बैठा दीजिए, है ना। तो सात आ गए यहाँ पे, चार चौके सोलह, कितना बचेगा एक, फिर पाँच आ जाएगा, फिर चार तिया बारह और ये कितना बचेगा दोस्तों तीन, जीरो आ जाएगा। फिर एक बार पॉइंट बैठ गया तो जीरो आते ही रहेगा। चार सत्ते अट्ठाईस, सात पचे चार पचे बीस हो जाएगा, ये अट्ठाईस, फिर दो बचा, फिर जीरो आएगा, चार पचे बीस, है ना। यानी कितना आ गया बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। यहाँ पे आप इसको डिवाइड करके लिख भी सकते हैं, बीस दशमलव चार तीन सात पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हमारा लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल था दोस्तों, है ना। अब दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे, राइट। अब बात करते हैं दोस्तों कि दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात किया जाए, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस पूरे वृत्त के क्षेत्रफल में से, ध्यान से सुनिएगा, इस पूरे वृत्त के क्षेत्रफल में से लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल घटा देंगे, है ना। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, तो यहाँ पे दूसरा नंबर डाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप डालेंगे क्या, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, वृत्त का क्षेत्रफल और माइनस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, है ना, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अब यहाँ पे ध्यान दिया जाए दोस्तों तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर और माइनस लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल कितना आया है, बीस दशमलव चार तीन सात पाँच है ना, twenty point four three seven five centimetre square, बाद में लिख लिया जाएगा। पाई का मान रखिए यहाँ पे तीन दशमलव एक चार है ना, और गुणे आर स्क्वायर, आर का मान कितना दिया हुआ है दोस्तों, त्रिज्या कितना दिया हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर है ना, पंद्रह का स्क्वायर माइनस बीस पॉइंट चार तीन सात पाँच। अब देख लिया जाए तो ये तीन दशमलव एक चार और ये गुणे पंद्रह का स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो सौ पच्चीस माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। अब इन दोनों का गुणा कर लिया जाए दोस्तों, ठीक है। तो ये गुणा करके मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखिए तीन दशमलव एक चार में हम लोग दो सौ पच्चीस से गुणा करेंगे, है ना, तीन दशमलव एक चार में दो सौ पच्चीस से गुणा करेंगे। पंचों के बीस के जीरो हाथ में दो, पाँच एकम पाँच, दो सात, पाँच दिया पंद्रह, दो से करिए ये कितना हो जाएगा, छः सौ अट्ठाईस हो जाएगा ना, तो छः सौ अट्ठाईस लिख दीजिए। फिर छः सौ अट्ठाईस एक अंक और दो से करिएगा तो छः सौ अट्ठाईस ही होगा, तो फिर आठ दो छः जोड़ दीजिए। अब इसको जीरो आठ सात पंद्रह के पाँच और ये पाँच दो सात, सात आठ पंद्रह एक सोलह और ये सात दो नौ, नौ एक दस के जीरो और छः एक सात हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। पॉइंट लगाना है आपको तो दो अंक पे लगा दीजिए, कितना हो जाएगा सात सौ छः पॉइंट पचास पाँच जीरो है ना। तो यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग सात सौ छः पॉइंट पाँच जीरो माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। चलिए अब घटा देते हैं हम लोग, है ना। तो अगर इसे घटाएं दोस्तों तो कैसे घटाया जाए, बात उठ रहा है किस तरह घटाया जाए। तो यहाँ पे देखिए सात सौ छः पॉइंट पाँच जीरो में से कितना घटाना है, बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। तो पॉइंट के सामने पॉइंट लगाया जाता है, यहाँ पे है बीस दशमलव चार तीन सात पाँच, ये जीरो आगे बढ़ा दीजिए आप, है ना। अब यहाँ पे देख लिया जाए तो घटाया जाए यहाँ पे थोड़ा सा, तो दस में से पाँच घटेगा तो पाँच, नौ में से सात घटेगा तो दो, यहाँ पे दो बच जाएगा। फिर नौ में से तीन घटेगा तो छः, और फिर तो यहाँ पे एक ही जीरो रहेगा दोस्तों, ये पीछे वाला नहीं रहेगा, है ना। ये दस में से पाँच घटेगा तो मैंने पाँच बचा, ये फिर नौ में से सात घटेगा तो दो बच जाएगा, है ना। और ये आपका नौ में से तीन घटेगा तो कितना बच जाएगा, छः बच जाएगा। ये सबको देते जा रहा है ना, तो चार में से चार घटेगा तो जीरो पॉइंट। अब देखिए यहाँ पे छः में से जीरो घटेगा तो छः, और यहाँ पे देखा जाए तो सत्तर में से दो घटेगा तो अड़सठ, ठीक, यानी छः सौ छियासी पॉइंट जीरो छः दो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, राइट। तो हमने आपको पूरा करके दिखाया दोस्तों, ठीक, छः सौ छियासी point zero six two five centimetre square. तो ये आपका आंसर हो जाता है दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों ये भी आपको समझ में आया होगा। चलिए सातवां देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है दोस्तों, बोल रहा है कि त्रिज्या बारह सेंटीमीटर वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 120 डिग्री का कोण अंतरित करती है। बहुत ही आसान विधि से बताऊंगा दोस्तों, बिल्कुल एकदम ध्यान से देखते रहिएगा। संगत वृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे अगर ध्यान दिया जाए दोस्तों थोड़ा सा, तो त्रिज्या कितना दे दिया है, बारह सेंटीमीटर, यानी ये मान लिया कि कोई वृत्त है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या कितना दिया हुआ है तो बारह सेंटीमीटर, राइट। ये आप इंच से बनाया कीजिएगा अपने रफ पे या किताब पर, जो भी कॉपी पर जिस पे भी बनाते हैं, है ना। और ये कितना दिया हुआ है तो ये दे चुका है आपको बारह सेंटीमीटर त्रिज्या। और बोल रहा है कि कोई जीवा जो है केंद्र पर कितना डिग्री का कोण बना रहा है, एक सौ एक सौ बीस डिग्री का। ये हमारा जीवा है और ये केंद्र पर 120 डिग्री का कोण अंतरित करता है, राइट। तो बोल रहा है कि संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी ये वाले आपको वृत्तखंड का क्षेत्रफल, जब भी वृत्तखंड का बात करें ना तो आपको लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना होता है, ठीक है। अगर दीर्घ कहेगा तो, अगर आपको बड़ा वृत्त का खंड ज्ञात करना है तो वो खुद बोलेगा दीर्घ वृत्तखंड, ठीक। तो लघु यहाँ पे वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं हम लोग। तो कैसे यहाँ पे एक इस त्रिभुज का क्षेत्रफल जानना होगा। आप ये वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल जितना भी हमने समबाहु त्रिभुज सिद्ध किया उसके जगह पे अगर आप यही वाला क्षेत्रफल लगा देते इस त्रिभुज का, एक बटा दो और आर स्क्वायर साइन थीटा, तब पर भी आ जाता दोस्तों। क्या हमने बताया, एक बटा दो आर स्क्वायर साइन थीटा, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है। बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है दोस्तों। अब यहाँ पे देखा जाए तो एक बटा दो आर स्क्वायर यानी ये त्रिज्या ले लेंगे हम लोग, है ना, साइन थीटा, थीटा की जगह पे 120 डिग्री। अब बात उठ रहा है कि साइन 120 डिग्री का मान क्या होगा, आइए मैं आपको समझाता हूँ एकदम आसान विधि से, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दिया है और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पाई का जो मान है तीन दशमलव एक चार रखना है और रूट तीन का जो मान है आपको तीन दस एक दशमलव सात तीन रखना है, है ना। फटाफट आंसर आ जाएगा। Question नंबर सेवन है, चूँकि दिया है वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या आर बराबर कितना दिया है दोस्तों, बारह सेंटीमीटर, तथा जीवा द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण, केंद्र पर बना कोण जिसे हम लोग थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, और थीटा बराबर कितना दे दिया है, एक सौ बीस डिग्री, है ना। तो इसलिए क्या पूछ रहा है लास्ट में, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, इसलिए वृत्तखंड का क्षेत्रफल इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, तो आप बता सकते हैं यहाँ पर त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल और माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, है ना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं त्रिज्या खंड, त्रिज्याखंड माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, है ना। अब यहाँ पे त्रिभुज कोई भी हो उससे कोई लेना देना नहीं है, राइट, त्रिभुज का क्षेत्रफल। अब यहाँ पे ध्यान दिया जाए थोड़ा सा, तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा में तीन सौ साठ into pi r square minus यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आर स्क्वायर साइन थीटा। ये आपको फॉर्मूला हमेशा कंप्लीट कर लेना है दोस्तों, ठीक है। और ये जितना भी हमने समबाहु त्रिभुज यूज किया ना, वहाँ पे अगर यही लगा देते ना तब पर भी आ जाता बहुत आसान विधि से, और बहुत शॉर्ट में क्वेश्चन बन जाता है और नंबर भी फुल में फुल मिलेगा, है ना, कहीं कोई काटेगा नहीं। अब आ जाइए यहाँ पर थीटा का मान कितना है, एक सौ बीस, यहाँ पर रख दीजिए एक सौ बीस बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई का मान तीन दशमलव एक चार रख देंगे, है ना, गुणे आर स्क्वायर, आर का मान क्या है दोस्तों, तो बारह है, यहाँ पे लिखेंगे बारह का स्क्वायर, फिर माइनस एक बटा दो और आर स्क्वायर त्रिज्या क्या है दोस्तों, तो त्रिज्या भी तो बारह ही है ना, तो बारह का स्क्वायर और यहाँ पे साइन थीटा, थीटा का मान एक सौ बीस डिग्री, है ना। अब देखा जाए तो ये देखिए बारह तिया छत्तीस, तीन बार में चला गया ना। यहाँ पे भी बारह का स्क्वायर यहाँ पे कॉमन है और यहाँ पर भी बारह का स्क्वायर कॉमन है, कॉमन कर लीजिए पहले, आसानी हो जाता है, है ना। बारह का स्क्वायर क्या बचेगा, तीन दशमलव एक चार और बटा में क्या है दोस्तों, तीन है, फिर माइनस यहाँ पे एक बटा दो और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा साइन जो एक सौ बीस डिग्री का मान होता है ना, साइन साठ डिग्री के बराबर होता है, राइट। कितने डिग्री के बराबर, साइन साठ डिग्री, यानी इसका जो मान होगा रूट तीन बटा में चार होगा।
सॉरी रूट तीन बटा में दो होगा, राइट। क्या होता है साइन साठ डिग्री का मान? रूट तीन बटा में दो। जो साठ डिग्री का मान होता है वही एक सौ बीस डिग्री का मान होता है साइन का। तो बस इतना सा थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा ना, आपका काम बन जाएगा। तो क्यों नहीं ध्यान दे देंगे हम। चलिए आगे रखते हैं। अब यहाँ पर बारह का स्क्वायर यानी बारह गुणे बारह, और यहाँ पे देखा जाए तो क्या बच गया तीन दशमलव एक चार और बटा में तीन माइनस रूट तीन का मान रख दीजिए एक दशमलव सात तीन बटा में दो दूना चार। एलसीएम लेते हैं दोस्तों, बारह गुणे बारह, और ये एलसीएम लेंगे हम लोग तो चार तिया बारह हो जाएगा। चार से इसमें गुणा कर दीजिए, चार चौके सोलह के छः हाथ में एक, चार और एक पाँच, पॉइंट चार तिया बारह। फिर माइनस है तीन का इसमें कर देते हैं, तीन तिया नौ, सात तिया इक्कीस के एक हाथ में दो और तीन दो पाँच, पॉइंट यहाँ पे लगा देंगे, है ना। ये देखिए बारह से ये बारह कैंसिल आउट, क्या बचा हमारा बारह। अब इसको घटाना है, है ना। चलिए घटा के दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, यहाँ पे घटा के दिखा दे रहा हूँ। ये हम घटा के दिखा रहे हैं दोस्तों, बारह दशमलव पाँच छः में से कितना घटाना है, पाँच दशमलव एक नौ, है ना। चलिए घटाइए, सोलह में से नौ घटेगा तो सात, और चार में से घटेगा तो तीन, और ये पॉइंट बारह में से पाँच घटेगा तो सात, यानी सात दशमलव तीन सात आया, गुणे सात दशमलव तीन सात। अब अगर आप इसका गुणा दोनों का कर लेते हैं ना दोस्तों, तो ये आ जाएगा आपका अट्ठासी पॉइंट चार चार, राइट, अट्ठासी दशमलव चार चार सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाता है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो लेक्चर ज़रूर आपको फ़ायदा दिया होगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, और भी अदर बहुत सारे चैप्टरों का मैं डाल रखा हूँ वीडियो, आप वो भी देख सकते हैं, है ना। जैसे त्रिकोणमिति, कोई भी जैसा मतलब आपको जो चैप्टर में प्रॉब्लम दिखता है उस चैप्टर को आप देख सकते हैं। अगर वीडियो में अगर कहीं प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उसको सॉल्व करके। अब देखिए जाने अनजाने में कहीं मिस्टेक थोड़ा बहुत हो गया होगा ना गुणा उना का, तो टेंशन मत लीजिएगा, है ना। उसको अपना दोस्त समझ के भूल जाइएगा और आगे काम कीजिएगा, राइट। इसमें बढ़िया चीज़ देखिएगा वीडियो में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।